जिकार, मैं हिमान्षो आज हम बात करेंगे दमा या अस्थमा रोख की सांस लेने में कट्राई होना, किसी भी मौसम में सांस संबन्धी, एलर्जी हो जाना जरासे भी महनत करते हुए, चलते हुए, साइकलिंग करते हुए, दौरते हुए सांस का फूल जाना अस्थमा के या दमा के लक्षन है शुद्धिकरण की दो क्रिया है जलनेती और कुंजल यदि हम करते हैं अस्थमा समाप्थ होने लगता है भोजन में नाश्टे के समय रात के भीगे हुए मोनक्के और अंजीर यदि हम चबा चबा के खाए और दिन में किसी भी समय जब भी हम चाहें गरम पानी में एक नीबू निचोड़ के पी जाए तो अस्थमा दीरे-दीरे समाप्थ होने लगता है स्वस्त रहें, मस्त रहें, योग अवश्य करते रहें